IPL जो कि BCCI की billion dollar printing machine है और जिसमें कई सारे top businessmen और Bollywood के superstar शामिल है आज हम उसके economics के बारे में बात करने वाले हैं और कई बार हमारी दिमाग में ये सवाल भी आता है कि जिस IPL की price money है 20 करोड रुपे और जिसमें एक superstar cricket player MS धुनी को खरीदा जाता है लगबग 20 करोड में उसका economics इतना आसान कैसे हो सकता है IPL के इस business model का अगर किसी ने सबसे जादा फाइदा उठाया है तो वो है Mr. Vijay Malya Ambani family भी उनी के कदमों पर कदम रखते होए इस business model का भरवूर फाइदा उठा रही है साथ इस IPL के महा संग्रा में कई सारी लडाईया भी हो रही है एक BCCR गवर्मेंट की बीच चल रही है वही दूसरी शारुक खान और सल्मान खान की बीच हो सकती है साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग सवाल का जवाब भी हम इस वीडियो में जानेंगे कि क्या आप किसी IPL फ्रंचाइजे में इंवेस्ट कर सकते हो या फिर नहीं और आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बता दू कि एक सक्सेस्पुल स्टॉप मार्केट इंवेस्टर ने रेसेंटली एक IPL फ्रंचाइज में इंवेस्ट करके 400% का प्रॉफिट कमाया है तो पॉपकॉन लेकर रेडी रहिए और दे इकोनोमिक्स आफ IPL को इंजोई कीजिए नमस्कार, मैं प्रसाद आपका आज के इस वीडियो में स्वागत करता हूँ साल 2018 तक जादतर IPL कमपनीज लॉसस में थी लेकिन साल 2018 के बाद जादतर IPL कमपनीज प्रॉफिटेबल हुई तो इन IPL फ्रंचेज इसके प्रॉफिटेबल बनने के पीछ अगर कोई है तो वो हो आप IPL का मेजोरिटी रिवेन्यू यानि जादतर रिवेन्यू दो जगह से आता है पहला है IPL के मीडिया राइट्स जो की फिला स्टार इंडिया के पास है और पहले सोनी के पास थे साल 2008 से लेकर 2017 तक IPL के राइट्स सोनी के पास थे और उसके लिए सोनी हर साल 700 करोड रुपे BCCI को पे कर रहा था लेकिन 2018 में ये कॉंट्रेक्ट मिला स्टार इंडिया को और वहां से स्टार इंडिया सालाना पे कर रही है 3,270 करोड तो ये कोई छोटी मोटी ग्रोथ नहीं बलकि 4 गुना से भी जादा की ग्रोथ है इसी तरह की ग्रोथ IPL के टाइटल स्पांसर फीज में भी देखने मिली 2008 से लेकर 2012 तक DLF IPL का टाइटल स्पांसर था और वो हर साल BCCI को 40 करोड रुपे पे कर रहे थे अगर हम IPL की बड़ी टीम्स की बात करें जैसे कि Mumbai Indians, Chennai Super Kings और KKR तो इनका average profit 40 से 50 करोड के बीच रहा है लेकिन अफिर सवाल आता है कि बड़े बड़े businessman जैसे कि Mukesh Ambani जिनकी net worth फिला 6,70,000 करोड है वो सिर्फ 40-50 करोड के लिए किसी IPL टीम में क्यों invest करेंगे तो इसके पीछे का economics भी बड़ा interesting है हलाकि विजे मल्या को ये चीज़ बहुत अच्छे से पता थी कि IPL का असली profit बाकी चीज़ों में नहीं है वो है अपने खुद के products प्रमोट करने में और इसलिए उन्होंने टीम का नाम भी कुछ वैसा ही रखा Royal Challengers Bangalore और इसके लिए कई सारे अलग-अलग campaigns उन्होंने लाए जैसे की उलालाला लेओ और इस campaign के जरिए उन्होंने किंग फिशर को काफी heavily प्रमोट किया इंडिया में alcohol को direct promote करना अलाओ नहीं है तो यहाँ पर विजे मल्या ने बहुत ही intelligently और बहुत ही smartly खेलकर अलग-अलग अपने brands को इसी तरह से promote किया और उसका फाइदा उनकी company United Breweries को हुआ और इसी model पर चलते हुए अब Ambani family भी Jio को IPL के जरिए promote कर रही है आप देखो तो उनका model भी लग-बग similar ही है Jio का promotion वो अलग-अलग जगा पर यानि जर्सी और बाकी चीजों पर करते है साथी उनोंने भी King Fisher की जिंगल की तरह ही Jio की जिंगल लाई है Jio धन-धना-धन और उसके जरिए वो heavily Jio को promote कर रहे है हलाकि Star India के जो media rights है वो अगले साल खतम हो रहे है तो यहाँ पर Mr. Mukesh Ambani के Reliance Industries भी कोशिश कर रही है कि उनकी company को ये media rights मिले और यहाँ पर Mr. Mukesh Ambani अपनी company Networkating Group के जरिए IPL के media rights के लिए bidding कर रहे है तो कई सारे businessmen को यहाँ पर अपने businesses को indirectly बढ़ाने की opportunity IPL के जरिए मिल रही है जो कि IPL टीम के 40-50 करोड के profit से बहुत बढ़ी है और इसलिए यहाँ पर Mr. Gautam Adani भी next IPL टीम के लिए bidding कर रहे है और सिर्फ वही नहीं यहाँ पर Bollywood के सुपरशार सल्मान खान भी शारुक खान को टक्कर देने के लिए आ रहे है साथी South Indian सुपरशार मोहनलाल भी यहाँ पर IPL के लिए bidding कर रहे है अगले साल IPL का Mega Auction है और साथी New Teams भी आ रही है तो अगले साल IPL का यह पूरा महा संग्राम और भी अलग लेवल पर जाती हुए हमें मिलेगा यहाँ पर सिर्फ बिजनसमन ही नहीं बलकि स्पोर्समन भी बहुत पैसा कमा रहे हैं पोलाड को सालाना वेस्ट इंडिस क्रिकेट बोर्ड की तरब से 1.42 करोड रुपीज मिलते हैं और हर साल दो महिने IPL खिलने के लिए ही 5.4 करोड रुपीज मिलते हैं काईली जैमी सन को न्यूजिलेंड बोर्ड की तरब से सालाना एक करोड रुपे मिलते हैं और IPL सिर्फ दो महिने में ही 16 करोड रुपे मिलते हैं सेम चैस पैट कमेंस और कई सारे क्रिकेटर्स के लिए लागू होती हैं इनफेक्ट कई सारे फॉरण प्लेयर्स नैशनल टीम छोड़के IPL में खिल रहे हैं IPL जिसकी ब्रैंड वैल्वी 7 बिलियन डॉलर यानी करीब 50,000 करोड रुपे हैं उसने GDP में भी बहुत अच्छे से केंट्रिब्यूट किया हैं कई सारे जॉब्स उसकी वज़े से क्रियेट हुए हैं टूरिजम इंडस्ट्री को भी फाइदा मिला है और साथ ही बिजनस्मन और स्पोर्ट्समन को भी उसका फाइदा मिला है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दू और हाँ अगर आपका पहले सी डिमेट अकाउंट है तो आप एक से ज़ादा डिमेट अकाउंट भी खोल सकते हैं इस ओफर के सिर्फ दो ही दिन बाकि हैं तो तूरण डिस्क्रिप्शन में दीगे लिंक पर क्लिक करके अपना डिमेट अकाउंट खोल लीजिए लेकिन एक और कैटिगरी यहाँ पर है जो कि बहुत ही शौकिंग है लेकिन जिनको उसका बहुत ज़ादा फायदा मिला है और यह और कोई नहीं बलकि फैंटेसी गेमिंग प्लाटफॉर्म से हैं जैसे कि ड्रीम 11 और MPL और यह जानकर भी आप चोक जाओगे कि ड्रीम 11 का वैलुएशन IPL की ब्रैंड वैल्यू से भी जादा हो गया है फिलाल ड्रीम 11 का वैलुएशन 60,000 करोड रुपीज है ड्रीम 11 अब IPL के मीडिया राइट्स के लिए भी ट्राय कर रहा है उनकी सबसिडिरी कंपनी फैन कोड के जरिए आप लायू मैच देख सकते हो और इसे चीज़ को अब वो कैपिटलाइज भी कर रहे है जिस IPL का इतने सारे लोगो को और एंटिटीज को फायदा मिल रहा है क्या आप भी उसका फायदा उठा सकते हैं? यानि क्या आप किसी IPL टीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं? और आपको बता दू कि IPL दुनिया के चौत ही सबसी बड़ी लीग है इंडिया में कई सारी स्पोर्ट्स टीम जैसे के युवेंटस, मैंचेस्टर उर इन्नाइटिड इनके शेर स्टॉक एक्चेंज पर लिस्टेड हैं जहाँ पर आप आसानी से इनके शेर्स खरीद सकते हो लेकिन इंडिया में किसी बे IPL फ्रंचाइज के शेर स्टॉक एक्चेंज इस पर लिस्टेड नहीं है लेकिन प्राइवेट मार्केट में वो ट्रेड हो रहे हैं साल 2018 में सक्सेस्पल स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर मिश्टर राधा किशन दमानी ने CSK का 2.39% स्टेक खरीद लिया था साथी LIC ने भी CSK का 6.02% स्टेक खरीद लिया है इंडिया में IPL टीम स्टॉक एक्चेंज पर लिस्टेड नहीं है लेकिन प्राइवेट मार्केट में उनके शेर्स टेड हो रहे हैं अगर आपको किसे IPL टीम में बड़ा स्टेक खरीदना है तो उसके लिए आपको रिचाउट करना पड़ेगा उन लोगों से जिनके पास अल्रेडी उन IPL टीम का स्टेक है लेकिन अगर रिटेल इन्वेस्टर की बात की जाए तो रिटेल इन्वेस्टर के लिए फिलाल ये शेर्स खरीदना अभी भी बहुत डिफिकल्ट है तो आप क्या चाहते हो किस IPL टीम को सबसे पहले अपना IPO लाना चाहिए और आप किस IPL टीम में इन्वेस्ट करना पसंद करोगे निचे कमेंट करके हमें जरूर बताइए साथ ये अपने IPL देखने वाले दोस्तों के साथ ये वीडियो शेर कीजिए और उनसे भी पूछिए कि किस IPL टीम में वे इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे थैंक यू सो मज